हलो दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल नॉलिज मॉल में आप लोगों का श्वागत है और प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और सेर करें हलो फ्रेंड्स आज ये अनुपात समानुपात यानि रेश्यो इन परपोशन की ये थर्ड वीडियो है तो आईए देखते हैं हाँच का पहला कुश्चन है कि एक बकसे में 64 सीसे जनी 64 सीसे थे बकसे के गिरने पर तूटे हुए तथा बिना तूटे हुए सीसों का अनुपात कौन सा नहीं होगा ध्यान रखिए दोस्तों पूछा जा रहा है कि कौन सा अनुपात नहीं होगा तो किसी भी काटून में मान ले जाए कि जितने भी सीसे हैं वो गिरने के बाद अगर सीसे के बरतन या कोई भी चीज़ है तो वो तूटे गा ही तो तूटेगा तो यहां पूछा जा रहा है कि तूटे हुए और बिना तूटे हुए दोनों का अनुपात तो दोनों का अनुपात कौन सा नहीं होगा तो ऐसे question को बनाने के लिए ये concept है कि कोई ऐसा option जिससे कि जिसके योग से अगर 64 नहीं कटेगा वही हमारा answer होगा और तूटे हुए सीसो का अनुपात क्या हो जाएगा बिना तूटे हुआ तूटे का जिससे कि ये कट जाए तो आईए पहला option देखते हैं कि 3 और plus कितना हो जाएगा हमारा 8 और 8 से 64 कट जाएगा देखें 64 भाए 8 करते हैं तो ये हमारा क्या हो जाएगा कट जाएगा यानि कि यह हमारा option नहीं होगा क्योंकि यहाँ पूझा जा रहा है कौन सा अनुपाथ? नहीं होगा होने वाला नहीं कौन सा नहीं होगा अब देखे 7 और 9 को चेक करते हैं तो यह कितना हो जाएगा? यह 16 हो जाएगा, 16 से भी 16 क्या है, विभाज है, यानि ये भी हमारा अंसर नहीं होगा, अब दीखे, 7 और 5 को add करते हैं, तो ये कितना हो जाएगा हमारा 12, 12 से 64 हमारा नहीं कटता है, और नहीं कटेगा, तो इसलिए पूछा जारा कि कौन सानुपात नहीं होगा, तो हमारा option number C, और इसके लिए एक और चेक कर लेता है, हमारा लास्ट बचा हुआ है, 1 और 3, दोनों का अगर add कीजिये, यह हमारा 4 हो जाएगा, और 64 हमारा क्या है, विभाज जैनी, यह भी हमारा option नहीं, यानि option number C, next question है, कि 5 केले तथा 4 सेवों का मुल्य, तथा 3 केले और 7 सेवों का मुल्य बराबर है, तो 1 केले तथा 1 सेव के मुल्यों का अनुपात क्या होगा, तो आएए, 5 केले, यानि कि केला को हम बनाना बोलते हैं, तो B से denote कर लेते हैं इसे, 5 B, 5 बनाना और 4 सेव, तो 4 से 4 एपल स इसे denote कर लेते हैं, कि 5 केले तथा 4 सेव, यानि कि इन दोनों का मुल्य है, वह 3 केले, यानि 3 बनाना और 7 सेव, यानि 7 एपल के मुल्य के बराबर है, तो इसे बराबर कर लेते हैं, अब कहा गया कि 1 केले और 1 सेव के मुल्य का अनुपात, तो देखिए, यह हमारा 5 भी, 5 ब और यह हो जाएगा, 3 A, पूछा किसका किसका अनुपात गया है, केले और सेव, तो यह हो गया हमारा बनाना, और यह हो गया एपल, तो मैंने साइद बताया नहीं, बट फिर से बता देते हो, अगर बताया भी है तो, तो जब भी, अगर माल लेते कोई चीज बटे में है, ज जिसके सामने जो रहता है, वही उसका मान होता है, तो B के सामने क्या है, 3, तो इसका मान हो जाएगा 3, A के सामने क्या है, 2, तो इसका मान हो जाएगा 2, यनि कि एक केले और एक सेव का अनुपात क्या हो जाएगा, 3 is to 2, next question है कि कोई धन अजय तथा विजय में 4 अनुपात 3 के अनुपात में बाटा गया है तो विजय का भाग कहा गया कि 2400 रुपया है तो कुल धन कितना होगा अब आईए यह है अजय और यह विजय अजय का 4 है और विजय का 3 4 is to 3 दोनों का अनुपात दिया गया है जिसमें कि कहा गया कि विजय का भाग क्या है तो विजय का भाग हमारा क्या है 3 और यह अनुपात में यह एक्जेक्ट मान नहीं है तो इसे हम X इंक्लूट कर सकते हैं इसमें तो विजे का मान है 3X, और इसका कितना मान है हमारा, 2400, इसे हम 3 से एकर काट दें, तो यह हमारा 800 टाइम में कट जाएगा, X का मान मालूम है, पुछा गया कूल धन कितना है, तो कूल धन, कूल धन कितना हो गया हमारा, दोनों का add कर देंगे, 4X अजे का और 3X विजे का, दोनों मिलाकर हो गए कुल धन 7x और कुल धन का मान पूछा जा रहा है यानि कि 7 x x का मान कितना 800 यानि कि 5600 रुपीज यह हमारा टूटल धन next question है कि 55,000 यानि कि 55,000 रुपया की धन रासी को राम स्याम और मुकेस के बीच 2 अनुपाद 4 अनुपाद 5 के अनुपाद में बाटना है स्याम और मुकेस के बीच रासी में कितने का अंतर है आईए यह राम स्याम और मुकेस इन दोनों के बीच जो धन बड़का बटवारा होने वाला ये है 2 is to 4 is to 5 आप कहता है कि ये हमारा टोटल धन है 55 इनी को बाटना है इस अनुपात में तो इसमें कुछ नहीं तो X include है आप कहा गया कि स्याम और मुकेस के बीच पहले हम एक्स का अगर मान निकाल ले तो फिर हमसे क्वेश्चन में जो कुछ भी पूछा जाएं उसका आंसर दे तो आइए टोटल धन होगी हम तीनों को एड़ कर लेंगे इकवल टो हमारा टोटल धन कितना है 55,000 इसे अगर हम एड़ करते हैं तो हमारा जाएगा 11 एक्स वल टो 55,000 ये 11 से कट जाएगा 5,000 टाइम में अब हम सबका मान निकाल लेते हैं कि राम का क्या है 2X मान दिया गया है यनि कि 2 इंटू 5,000 यनि कि 10,000 रुपीज ये राम का हिस्सा हो गया स्याम का आपका 4X दिया हुआ है तो 4 इंटू 5,000 कर लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा 20,000 रुपीज फिर है आपको मुकेस का तो ये मुकेस का 5X है 5 इंटू 5,000 तो ये हमारा 25,000 हो जाएगा ये हमारा निकल गया तीनो का अब देखिए अब ये मैंने तीनो का जरूरी नहीं था निकालना बट मैंने इसमें निकाल दिया कि आप लोगों एक कॉंसेप्ट मिल सके कि इस तरीके से हम टोटल का निकाल सकते हैं अब इसके बाद आपको किसी का भी अंतर पूछा जाए र और मुकेस के बीच रासी में कितने का अंतर है स्याम और मुकेस तो देखिए स्याम के पास 20,000 रुपे और मुकेस के पास 25,000 रुपे कितने का अंतर है तो 5000 रुपे का अंतर है अब आए इसे देखते हैं यह थोड़ा लॉम हो गया आए देखते हैं से सौट में यह पता है कि स्याम और मुकेस इन तीनों का अनुपात पता है 2 इस टो 4 इस टो 5 आ टोटल धन पता है कहा गया कि स्याम और मुकेस के बीच रासी में कितने का अंतर होगा स्याम और मुकेस तो देखिए तो इन दोनों के बीच कितने का अंतर है स्याम के पास 4 और मुकेस के पास 5 कितने का अंतर है एक का एक का अंतर कब जब धन है हमारा ये 4, 2 और 5 को जब एड़ करते हैं तो हमारा 11 जब टोटल धन 11 है तो इन दोनों का अंतर एक तो जब धन 55,000 हो जाएगा तब अंतर कितने का यानि की 5,000 रुपी और ये देखिए हमारा 5,000 रुपी यहां भी आये गया है तो आपको जो अच्छा लगे आपको इससे बिना सकते हैं नेक्स्ट कुश्चन है कि कोई धन P, Q और R के बीच करम सा 2, 3, और 5, 2, 3, 5 के नुपात में बाटा जाना है यदि P तथा Q का कुल हिस्सा Q के हिस्से से 400 रुपी अधिक हो तो R का हिस्सा क्या होगा आईए ये P इस्टो Q, इस्टो R का हिस्सा दिया हुआ है 2, 2, 3, 2, 5 इस अनुपात में बाटा जाना है आप कहता है कि यदि P तथा Q का कुल हिस्सा देखिए P और Q का कुल हिस्सा कितना हो गया इसमें X include है तो 2X और 3X दोनों का हिस्सा कितना हो गया 5X यह है आपका P पलस Q का अब कहा गया P पलस Q का जो कुल हिस्सा है Q के हिस्से से अब देखे, Q का हिस्सा कितना दिया गया है, 3X, कहा गया Q के हिस्से से 400 रुपया जादा है, देखे, P और Q का 5X है, और सिर्फ Q का कितना है, 3X, और ये देखे, तो कितना जादा है, ऐसे भी हमें दिख रहे हैं हाँ पे, कि P और Q का हिस्सा 5X जादा है, और इसका कम है, तो द यह हमारा कट जाएगा 2 से 200 टाइम में, तो X का मान भी निकला है मारे पास, अब इसमें से अगर P का हिस्सा पूछे तो भी हम बता सकते हैं, Q का भी बता सकते हैं, R का भी, जिसका पूछे हम उसका बता सकते हैं, तो इसमें पूछा गया है R का हिस्सा, तो R का हिस्सा दिया 5 x 5 multiply x का मान कितना हो जाएगा 200 यानि कि 1000 ट्रोपीज ये हो गया हमारा आर का हिस्सा तो आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये मुझे केमेंट बॉक्स में जरूर बताईए और जिन लोगों ने अभी तक भी मेरे चानल को नहीं किया सब्सक्राइब तो प्लीज कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी अपलोड हो तो आप लोगों को आसानी से मिल सके तो लाइक कीजे कमेंट कीजिए जादा से जादा से जादा सेयर करें मेरे वीडियो को धन्यवाद